Hello everyone, welcome back to our channel, this is Jumeesh Bhardwaz once again with all of you दोस्तों, recently DTPSB के तरफ से waiting panel में जो candidates थे उनको clear किया जा रहा है आप कह सकते हो कि waiting list एक तरीके से release की जाती है और उसके लिए एक अलग से cutoff decide की जाती है यहाँ पर PGT Home Science के candidates की list है उसके बाद एक दूसरा notice दिखाने वाला जिसमें आपको entity के लिए बताया गया है सबसे पहले देख लीजिएगा PGT Home Science के लिए Unreserved candidates के लिए waiting list पर जो एक cutoff decide की गई है वो है 157.75 OBC candidate के लिए 104.25, SC के लिए 113.5, SC के लिए 99.25 and handicap में 120.25 So, यह सभी candidates वही candidate होंगे जिन्होंने E-Dosier अलरी फाइल कर दिया होगा और उनको अपने सिर्फ marks देखने हैं OARS मोडियूल में और अगर उनके marks गिवन cutoff से ज्यादा है So, वो वापिस से recruit कर सकते हैं कहने का मतलब update रपास भी उनको complete process मिल जाएगा उनको ठीक है अपने documentation का जो भी होगा एक manual documentation का and all वो सभी process उनको clear करना होगा बाकि सभी inquiry और verification के लिए यहाँ पे notice में बताया ही गया है और इनका जो panel था वो भी बता देता हूँ आपको हो सकता है और भी list अभी वापिस से आ जाए क्यों उसका reason यहाँ पर mention है कि जो waiting panel है न वो 29th April 2020 तक valid है और यहाँ पर देख सकते हैं 30 April 2019 तक valid रहेगा ठीक रही बात तो यह dates है जब तक यह dates cross नहीं हो जाती तब तक chances रहते हैं waiting list आने के ओके one year का time period almost रहता है waiting panel के दवारा कि waiting list release की जा सकती है ठीक रही बात और मैं आपको दिखा भी देता हूं कि यह complete जो notice है वो है पिचेटी होम साइंस female candidates के लिए post code 93 by 17 के लिए चलिए next notice दिखा देता हूं तो यह second notice है दोस्तों assistant teacher nursery post के entity post जीसे आप कहते हैं post code 88 by 17 आप देख सकते हैं DOE की यह post थी और यहाँ पर total 320 vacancies थी category wise भी दिया हुआ है कि कितने कितने vacancies देख सकते हैं फर्स paragraph में ही चलिए देख लेते हैं यहाँ पर SC candidate में candidate का roll number दिया हुआ है चलिए मैं आपको cut off बता देता हूं कि क्या cut off रखी गई है final जो वेटिंग पैनल के दुवारा है वेटिंग लिस्ट की cut off जैसे आप कहा सकते हूं यहाँ पर देखेगा आप देखेगा आप देखेगा आप रिकॉल किया जाएगा और रिकूट किया जाएगा उन सबी कंडिडेट्स को जिनके marks given cut off से ज्यादा रहेंगे आप अपने marks check कर सकते हैं वह यह सबी कंडिडेट्स का एक कॉश्चिन है कि 15 by 19 का result कब आने वाला है वो भी as soon as possible release कर दिया जाएगा और cut off क्या रहेगी वो भी आपको तभी finalize हो जाएगा मिलता हूं दोस्कों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ख्याल रखेगा खुश रिएगा बाबाई वो भी आपको चैसे बता पहूंँ बाबाई टेक केर